फिरोजाबाद की महिलाएं हमारे साथ मौजूद हैं और आज बढ़ चढ़कर मतदान कर रही हैं, लेकिन मुद्दे क्या हैं और किस तरीके की सरकार चाहती है उनसे बातचीत करते हैं। ये बताइए, फिरोजाबाद में तो मुझे लगता है आप लंबे समय से हैं और आज आपने मतदान किया, क्या सोच कर किया, कैसी सरकार होनी चाहिए?
जो होने थी वो ही होने होने होएगी सरकार और वही जमेगी।
आपको लग रहा है कि महिलाएं जो हैं वो आज सुरक्षित हैं?
हाँ, सुरक्षित हैं, वो बहुत सुरक्षित हैं और जो जो हती वो ही रहेगी।
अच्छा, कोई बदलाव नहीं होगा?
नहीं होगा बदलाव।
ठीक, हमारे साथ और आपने भी आज मतदान किया, वोट किया आपने? अच्छा, कोई बात नहीं। आप, आप बताइए, वोट करने आप आई हैं, कैसा लग रहा है? पहले तो आप ये बताइए, मतदान सबका अधिकार।
लग रहा है, अच्छा लग रहा है, सही लग रहा है।
अच्छा लग रहा है। क्या, क्या मुद्दे आपको लग रहा है कि होने चाहिए? किस मुद्दे को लेकर आप वोट करेंगे? महिलाओं की सुरक्षा को लेकर, फिरोजाबाद को लेकर, किसको लेकर?
जो था अभी तक वही रहेगा।
वही रहेगा कि कोई बदलाव नहीं होने जा रहा है।
हाँ। नहीं।
ठीक है, हमारे साथ और लोग भी मौजूद हैं। आप बहुत अनुभवी भी हैं और फिरोजाबाद को आप किस तरीके से देखती हैं? लगता है आपको विकास हो रहा है यहाँ पर, जो मुद्दे हैं आपके पूरे हो रहे हैं?
हम तो जा चाहें हर एक चीज़ मद्दी हो जाए, लाट फ्री हो जाए।
क्या फ्री हो जाए? लाइट फ्री हो जाए।
हाँ, लाइट फ्री हो जाए।
हम्म,
और महंगाई के मारे आदमी परेशान है, मद्दा हो हर एक चीज़ पे।
हाँ,
लड़का बच्चा पढ़ नहीं पाए रहे, आदमी का खाए ले, का बच्चन पढ़ाए लिखाए ले, घर मकान के ब्याह शादी कर का करे है कछु।
हम्म। आप, आपने जिस प्रत्याशी को वोट किया है, आपको लगता है ये उम्मीदें उससे, अच्छा, ये उम्मीदें पूरी होंगी जिस प्रत्याशी को आपने वोट किया?
महंगाई मोदी ने महंगाई बहुत कर दी। नौकरी मोदी ने कर दी सो भाई कैंसिल कर दी, पहले पेंशन बंद भाई कैंसिल कर दी।
हम्म।
हम तो साइकिल, हम तो साइकिल बस।
कोई बात नहीं। हमारे साथ ये बताइए, क्या लगता है आपको कैसे मुद्दे होने चाहिए एक मतदान करते समय? एक मिनट रुक जाइए।
जो है वही सरकार होनी चाहिए, वो उसमें ही दिया है हमने, वही हमारी भी है।
हम्म। महिलाएं जो हैं वो आपको लगता है आज के समय में सुरक्षित हैं, सशक्त हो रही हैं, मजबूत हो रही हैं?
सुरक्षित है, सुरक्षित है, पहले तो बहुत सुरक्षित है।
हम्म। पहले यहाँ पे मैंने लोगों से बात करी, उन्होंने कहा महिलाएं यहाँ पर रात में बाहर नहीं निकल पाती थी, सुरक्षा नहीं होती थी।
अब चाहे किसी कौन से भी टाइम जाओ, अब सुरक्षित है, हम्म, कहीं भी जाओ।
सुरक्षित हैं। और, और लोग भी हमारे साथ यहाँ पर हैं। आपने वोट किया सर? आ, क्या मुद्दों पर सर आपने वोट किया है आज यहाँ पर?
क्या मुद्दा किया
क्या मुद्दे, क्या मुद्दे होने चाहिए? फिरोजाबाद के अंदर आप रहते हैं, क्या मुद्दा आपको लगता है कि होना चाहिए, बढ़ना चाहिए फिरोजाबाद में? विकास, क्या
विकास ही है भैया क्या।
विकास ही है। आपने भाई साहब, तो तमाम लोग यहाँ पर लगातार जुड़े हुए हैं। किसी का कहना यह है कि महंगाई कम होनी चाहिए, रोजगार बढ़ना चाहिए। कुछ लोगों का कहना यह है कि हमने फिरोजाबाद में विकास के मुद्दे पर मतदान किया है। फिरोजाबाद से वीडियो जर्नलिस्ट पंकज निगम के साथ संदीप खेर, Bharat Samachar.